असलामू अलेकुम विध्यार्थी मित्रों कालना तासनी अंदर आपने इजारो एटले सु अने इजाराना लक्षणों सुचे तेना विसे अप्यास करिवातू अने आजना तासनी अंदर इजारा योक्त हरीफाई चोवानी चे आपने अगाओ काले चोई कईया था जारो एटले सुन तो इजारो एटले के एकज़बजार नी अंदर एकज़ब पेड़ी वस तुनों वेचान करती होई अने तेनों उत्पादन करती होई तो तेने इजारों के वहमा आवे चे अब इजारा युक्त हरीफाई लेके एवी हरीफाई के छे नमा उत्पादक अने वेचनार एक होई अने एवी हरीफाई बजार नी अंदर जोवा मड़े चे तो तेनों आपडे विगतवारा प्यास कर सूं अगव आपणी काले जोई गया आता के इजारों छे आदर्श इजारों तरीके वोड़ाखामा आवे चे अने अमुक इजारों छे अद्रेश्य वस्तू छे द्रश्य वस्तू नथी केमके आ वस्तू सामनेरी ते आपणे घणवा जोवा बेसी है तो इजारों चे इए कोई बजार नी अंदर नथी जोवा मरतू आने होए जे तो नहीं वत प्रमार नी अंदर होए छे केमके एकज उत्पादक होई कोई पड़ वस्तूनों आने एकज वेशनार होई एवो तो बन्तूज नथी तो आ एक वस्तू एवी चेकेचे अद्रश्य सोरूपे जोवा मड़ेचे द्रश्य सोरूपे होती नथी आपने आजे विगतवार इजार युक्त हरिफाई सुन चे तेना वी से अभ्यास कर सुन बजार मा वास्तों मा नतो पुर्ण हरिफाई जोवा मड़ेचे एलके थोड़ो 10 औने थोड़ी हरिफाई होती होती है आजने युग मा इजारा युग्त हरिफाई वाड़ा बजारो नुस्ती व वधारे प्रमाणमा जोवा मड़ेचे व्याख्या जुइ तो प्रोफिसर चेंबरलीन 21 यूकतर हरीफाई विसे तेनी व्याख्या आबेजे कि पुर्ण हरीफाई और पुर्ण 2009 होई पण बन्ने की नुद सह अस्तित्व होई तेवा बज आरने fortun यूगतर हरीफाई को यां जोई आऴा मा आबेजे पूर्णा हरीफाई नहीं पूर्णा इजारो पुर्णा इजारो पुर्णा हरीफाई नहीं पूर्णा इजारो पुर्णा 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 इजारो प्रतिक पेटी इजार दार बनती हुए अने साथे साथे ते हरीफाई पन करती हुए तेवी बजार नी परिस्तिती ने अपूर्णा हरीफाई कहवाई छे प्रतिक पेटी इजार दार बनती हुए अने साथे साथे ते हरीफाई पन करती हुए तो तेवी बजार नी परिस्तिती ने अपूर्णा हरीफाई कहवाँ मावे छे जे माँ कोई पर प्रकानी हरीफाई होती नथी अथो पूर्णा हरीफाई नथी होती थोड़ा गढ़ा अंसी हरीफाई होई छे इजारे युगता हरीफाई ना अपने लक्सन जो इन तो पेलोज लक्सन छे मोटी संख्या मां वेशनारा आने असंख्या खरीदनारा होईचे पड़ा हरीफाई मां असंख्या उत्पादको के वेशनारा होईचे हरीफाई होई जियां मरलब एक बीजा साथी स्पर्धा करता होई एक बीजा साथी हरीफाई करता होई तो त्या असंख्य उत्पादक होई छे आने वेशनारा पाण असंख्य होई छे इजारामा एकज उत्पादक के वेशनार होई छे जैर इजार युक्त हरीफाई मा घणा उत्पादको के वेशनारा होई छे एनो अर्थ एम थाए चे कि इजारा युगत हरीफाई मा उत्पादको के वैस्थनारा खुब ओचा के खुब वदू नहीं पर मोटी संख्या मा होए चे जेती इजारा युगत हरीफाई मा हरीफाईनों तत्व मोटा प्रमाण मा समायलू होए चे जेरे खरीद नारा आ बजार मा असंख्यों होवा थी तेओ बजार मा व्यक्तिकत धोरने कोई मोटा फेरफारों लावी सकता ना थी अयासू की दूचे के खरीद नारा ये लेके जे ग्राहाँक चेते आ बजार मा असंख्यों होवा थी खरीजनारा असंख्या छे, और तियो बजहर मा व्यक्ति गद्नोरने कोई मोटा फेरफारों लावी सकता ना थी, लेकि व्यक्ति गद्नोर वस्तु नी कीमत पर ठरवादी सकता ना थी, वस्तों नी कीमत उपर खरीद नारा एके बड़ प्रकार नू फेसपार नहीं लावी सके केम के जेम चाले चे तेम चाल तुछ रहे से दिपक चायनी भुकी चे तो अत्यारे आपड़े जेटला पड़ेना भाव वत्ता जाये चे तो पड़े इनी खरीदी चालू राखियें चे केटला बदा चायनी उत्पदन करवा वड़ा उत्पदको छे पड़ दिपक चायनी भुकी खुब ज़ प्रख्याच चे तो अपड़े तेनी उप्योग चालू राखियें चे घमे देटला भाव वदेश चाताय पण खरीद नारा तेना उपर कोईप प्रकानी कार्यवाई करता नती त्यार बजी वस्तू नी विबिनता वस्तू विबिनता ए इजारा युक्त हरीफाईनू एक विसिष्ट लक्सन छे वस्तू विबिनता एटले एकच ब्रकानी वस्तू अन्य वस्तू तीस स्वरूप गुणधर्मा के गुणवतामा भीन चे एम दर्सावो आ बजार्मा उत्पादको चे वस्तू नो उत्पादन करे चे ते समान गुणी के एक सरकी नो होई नजी वो तफावत होई चे वजन गुणवता वगेरे द्रश्टी ये नजी वो तफावत होऊना कारणी तेव समान गुणी के एक सरकी वस्तू नथी तेव बनी रहे चे वस्तू ने अन्य वस्तू ती जुदी पाड़वा अन्य विसिष्ट ओड़कापा वस्तू विबिनता उप्योगी छे त्यार बची चे पेडियों नी मुक्त अवर जवर 2011 वड़ा बज़ार मा पेडियों नी मुक्त अवर जवर नो अर्थ पेडियों नो उद्योग मा विना नियंत्रणे प्रवेस अने निकास ज्यारे कोई एक उद्योग असामान्य नफानी स्तिती मा होई त्यारे आवा नफाथी आकरशाई पेडियों मुक्त पणे उद्योग मा प्रवेस करे छे ते मज जो कोई उद्युग मां सामाने खोटनी स्थिती उभी थाए तो पेडियों खोटना कारने उद्युग छोड़ी व्यवसाय बंद करी जाये चे आम आ बजर मां पेडियों नी अवर जवर उपर कोई पर प्रकारनों प्रतिबंध होतो न थी आयां पेडियों इजारा यूकट हरीपाईनी अंदर पेडियों मुग्त रिते आवर जवर होये चे जे मां उद्युग मां विना नियांत्रों न प्रवेस औने निकास थाई सके चे असामाने नफानी स्तिती होई त्यारे आवा नफाती आकर्षाईने पेडियो मुक्त पणे उद्योग मां प्रवेसे छे नफानों कोई पर प्रकानों धोरन नकी नती हो तो असामाने अनफ हो छे एलेके खुबच नफों मलेचे त्यारे पेडियों मुक्त पणे उद्योग नी अंदर प्रवेसे छे अने जारे खोट नी स्थिती उभी थाए मतलब के हवे एने एम छे कहवे खोट तसे तो ते उद्योग छोड़ी ने एलेके व्यवस्ताइ बंदपन करी ने जाए छे एम पेडियों नी अवर जवर उपर कोई पर प्रकानों प्रतीबन नथी हो तो इजारा युगत हरी फाइवाडा बजार मा पेडियों नी मुगत अवर जवर मात्र टुंका घाडा माजोवा मडे चे एटलेके पेडियों टुंका घाडा मा उद्योग ना नफवाती आकणशाई प्रवेस करें छे अत्वा खोट ने काने निकास करें छे परन्तो लांबा खड़े जयरे 21.15 बजार सामाने नफानी स्तिती हांसल करे छे त्यारे पेडियों नी उद्योग मा आवर जवर आपो आप बन थाई छे खारण के जारे उद्योग सामने नफानी स्थीति ये पोंचे चे त्यारे पेडियों ने आवा उद्योग मा प्रवेस्वा माटेनू आकशन रहतु नथी औने तेथी पेडियों उद्योग मानो प्रवेस बंद करे चे तेवीज री ते उद्योग मां सामाने नफानी स्थिती एक कोई पेडी खोट न करती होई ते उद्योग छोडी जाती नथी आपने यां एक एवू उदारन लई सकीं के रूतुगत वस्तून उद्पादन थतुए दाखला तरी के दीवाडी ना फटाकडानू उद्पादन थाए छे ते आरे पेडियो छे फटाकडानी उद्योग नी अंदर अत्वा कम्पनी नी अंदर फटाकडा बनावा माटे आकर शायचे तेनो उद्पादन करवा किमके ने नफो वदो थासी एवी एने आसा होई छे जेम आ दीवाडी नो प्रसंग पूरो थाए छे ते आरे ते पोतानू उद्पादन करवानू जे फटाकडानू छे ते बन्द करेचे आने अन्य धन्दा तरफ आकर शायचे ते वी रिती उन्दाडानी अंदर जे ठंडक आपना फ्रीज होए छे अथ्वातो सियाडानू जुदारान लें सियाडानी अंदर वस्तो ओनू घरमकपडाओन उद्पादन थाए छे ते आने पची सियाडो जतो रही छे त्यारे कोई पन घरमकपडाओन श्वेटर छे के बधी वस्तो नू उद्पादन नधी करता तो ते पोताना बीचा दंदा तरफ पाछा वड़े छे त्यार पची नू मुद्धो छे वेचान खर्च वेचान खर्च एले वस्तो ना वेचान माटे थतो खर्च वेचान खर्च माँ वस्तो नू आकर्षक और उप्योगी पेकिंग, वाहन व्योवार खर्च, वेचान वेरो, जथा बंद वेपारी और छुटक वेपारी ने चुकवाती खास रकमो सोरो माने सेल्समेन पाचर्च थतो खर्च वेचान माटे अपाती जिकेटले कीमत नी छोट चाटो इनामों भेट अने सौधी अगत्यनों जायरात खर्च वगेरेनों समावेस थाई छे आम वेचान खर्च ए उत्पादन खर्च नो भाग न थी वेचान खर्च ले वस्तुने वेचवा माटे हवे घ्रहाकोंने गेवीरी ते आकर्शित करो तेना पाचर जी खर्च थाई जित्ते उत्पादन खर्च ले वस्तुने बनावा माटे थतो खर्च छे ते उत्पादन खर्च छे उत्पादन थाई गई हुचे हवे वेचवा खासल करीएं चीं, णिकास करीएं चीं, ते बधुर खर्ण और हो आज ओए ते एन्ने वेचान खर्ण खर्ण कहां चीं 211 हरीफाई मा वेचान खर्ण एक वीसिस्ट लक्सन चें आ लक्सन पूरा हरीफाई मां के 212 मां जोगा मारतु ना थी इजारा युक्त हरिफाई वाड़ा बज़ार मा उतपदकू के वेपारियोंनी एक मोटी संख्या वचे हरिफाई थती हुवाना कारणे उतपदकू के वेपारियों खरीदनारा एलेगे घ्राहकोंने आकरश्वाना उदेस्ती वेचान खर्च नो उप्योक करेचे वास्तों मा आ बचार नी वस्तों मा रहली विबिन ताने कारणे वस्तों नी एक चोकपस ओड़क मड़े छे आने तेथी वेचान खर्च सक्य बने छे ताक्ला तरीके मोबाइल नावानों साबो वगेरेनी विविद प्रकार नीच अहे रातों नू अस्तितो जोबाणे छे त्यार बादनू मुद्धोचे बिन कीमत हरिफाई इजारा युक्त बजार हरीफाई मां कीमत हरीफाई नी साथे बीन कीमत हरीफाई पाण चुवा माले छे आ बजार ना उत्पादको अने वेचना रहो वस्तो नी मांग वधर्वा माटे वस्तो नी कीमत स्थीर राखी वस्तो नी गुनवतामा फिर्फारो करी जयरातना माध्यम दोवारा खरीजना रहोँए टलेके ग्रहागों ने आकर्ष्वा प्रयातन करे चे अयासुं की दूचे बिन कीमत हरीफाई अने वीचना होचे वस्तोनी मांग वधारवा मांटे लेके वस्तोनी मांग केमवधे एना माटे वस्तोनी कीमत स्थीर राखी वस्तोनी गुणवतामा फेरफारो करी अने जायरातना माध्यम द्वरा एलले के जे ग्राहाको छे एने आकश्वानों प्रेहत न करे छे एलले के वस्तोनी गुणवतामा फेरफार कर से एलले के कॉलेटी मा सुधारो कर से आ उप्रान तेव वस्तु वेचान बादनी विविद गुणवता सबर सेवाओ पूरी पाडी खरीजनारावेलेगे ग्रहाकोंने आकरशेचे आ प्रगानों बीन कीमत हरीफाईनू आ लक्षन आ बजार मा जोवा मडेचे 24 बज़ी चे बजार अंगेनू अपूर्थु ग्नान आ बजार मा वस्तु ना वेचन राशन खरीजनारावें बजार अंगेनू समपुण ग्नान होतु न थी एलो खो उत्पादन करीचे पन बजार नि अंदर आ वस्तु वेचासेकें ने यह खबर न थी ग्रहाव कुपर राधारी चेके वस्तु ग्रहाव करिदवाई चेके नथी चेतो आ बजार मा नजीक नी अवेजी नी तमाम वस्तुओना गुणदर्मो अने गुणवता थी तेयो माहितगारोता नथी अने तेथी आ बजार मा एक सर्खा उद्योग मा आवती नजीक नी अवेजी वस्तुओनी कीमत उची अत्वा नीची होजे आम बजार मा नजीक नी अवेजी वस्तुओनी कीमतों एक समान होती नथी मतलब कोई पन वेक्ती चे अत्यारे एने मोंगी वस्तु मड़े चे दाकला तरीके आपने उधारन अत्यारेज ले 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 ये के दिपक चाय चे एक खुब मोंगी चे तो वेक्ती एने अवेजी मां वागबकरी चाय नो उप्यो कर से तेना पचिक ब्रुक्पन टी नो उप्य खान ना भाववदी गया चे तो घोर नो उप्यो कर से तो अवेजी वस्तु सस्ती हो एतो तेनो वदु प्रमाण मा खरीदी थती हो चे एले आ वस्तु नी जे उत्पद कोछे एने जान होती न थी सर्वाडे आ एक एवु बचार चे जिया नजिक ने वस्तु ओ नजिक ने अवेजी वस्तु ओनो उत्पादन के वेचान करती पेडियों नी मोटी संख्या हो एचे आ उप्रांत आ पेडियों मा वेचान खर्च ना माध्यम थी वस्तु नी एक अलग होड़क नी रचना करी इजारा जिवी स्थिती नो निर्माण थाये चे आम आ एक इजारा आओ नी स्थिती धरावती पेडियों वच्चे नी हरिफाई एटले के इजारा यूगत हरिफाई बने चे आजना तास नी अंदर आपने इजारा यूगत हरिफाई वी से अभ्यास कर्यों आपने अलप हस्तक इजारो एटले सू तेना वीसे अभ्यास कर सू आजे जे प्रश्णानू आपने अभ्यास करिव छे ते तमारी पाकी नोट्बुक नी अंदर नो दीले सू इजारा यूकत हरीफाई एटले सू अने हरीफाई ना लक्षणू